सीम के लिए Running Stitch. इस पाठ के अंत में आप Running Stitch के प्रयोग से सिलाई करना सीखेंगे, जो कि Running Stitch का एक महत्वपूर्ण उपयोग है। यानी आप दो कपड़ों को Running Stitch के प्रयोग से जोड़ पाएँगे। अब हम सीम के लिए की जा रही Running Stitch देखेंगे। यह करने के लिए आपको एक सुई, धागा, कैंची तथा बेबी फ्रॉक के दो बॉडी पीस चाहिए जिन्हें जोड़ा जाना है। कदम एक। एक बेबी फ्रॉक के दो बॉडी पीस जोड़ने के लिए दोनों पीस सीधे से एक के ऊपर एक रखेंगे। हम Running Stitch की सिलाई उल्टी तरफ़ करेंगे। कदम दो। एक धागा डली हुई सुई को लें जिसके अंत में गांठ बनी हो। आमतौर पर हम कपड़े के रंग का ही धागा लगाते हैं, परंतु यहाँ स्पष्ट दिखने व समझने के लिए विरुद्ध रंग का धागा लेंगे। कपड़े की एक तरफ़ सीम के लिए कुछ अंतर छोड़कर सुई डालकर काम शुरू करें। गांठ के कारण धागा अपनी जगह पर बना रहेगा। कदम तीन। इस सिलाई में तुम्हारी सुई की चाल लहरदार रहती है। सुई बार-बार कपड़े के ऊपर आती है तथा नीचे जाती है। Running Stitch लगाने की विधि में सुई नियमित अंतराल पर कपड़े के नीचे जाती है और फिर पास ही ऊपर निकलती है। कदम चार। हर टांके के बाद सुई को पूरा खींचने में बहुत मेहनत लगती है, इसलिए पहले सुई में कुछ टांके पिरोने के बाद सुई को पूरा खींच लेना सरल होगा। कपड़े पर छोटे और समान टांके लगाने का अभ्यास करें। याद रखें, टांका जितना छोटा होगा, सीम उतनी ही मज़बूत होगी और Running Stitch के बीच की दूरी जितनी कम होगी, सीम उतनी ही मज़बूत होगी। सलाह दी जाती है कि सीम के टांके एक इंच के आठवें हिस्से से बड़े न हो। कदम पाँच। अंत में छोटी गांठ बांधकर समाप्त करें। इसके लिए कपड़ा थोड़ा सा ऊपर उठाकर सुई डालें। धागा इतना खींचें कि एक लूप बचा रहे और अब सुई लूप में से निकालें। इस कार्य को एक बार और करें ताकि गांठ पक्की हो जाए। धागे का एक बटा आठ इंच छोड़कर धागा काट दें।
कदम छः, यही काम बेबी फ्रॉक की दूसरी ओर पर भी करें। बेबी फ्रॉक के दोनों हिस्से पूरे हो गए हैं। यह है सीम के लिए Running Stitch. यदि आप टाँके छोटे रखोगे और शुरुआत तथा अंत को पक्का रखोगे तो यह वास्तव में बढ़िया स्टिच होगा। यदि हाथ सिलाई करते समय धागा बलखा जाए तो आप क्या करोगे? यदि हाथ सिलाई के वक्त धागा बलखा जाता है तो कदम एक, रिलैक्स हो जाओ और धागे व सुई को झुलाओ। कदम दो, घुमाकर ढीला करो और उंगलियों से सुलझाकर सीधा करो। कदम तीन, एक बार धागा सीधा हो जाए तो सिलाई जारी रख सकते हैं। सावधानी, उंगलियों की सुरक्षा के लिए थिम्बल का उपयोग कर सकते हैं। इसके साथ हम इस पाठ के अंत में आ चुके हैं। चलिए याद करें कि इस पाठ में हमने क्या सीखा है। हमने सीखा कि एक वस्त्र पर सीम बनाने के लिए वस्त्र के दोनों सीधे भाग एक के ऊपर एक रखें। वस्त्र के उल्टी ओर Running Stitch करें। छोटे-छोटे समान टाँके बनाएँ और बीच की दूरी कम रखें, क्योंकि टाँके छोटे होंगे और उनके बीच की दूरी कम होगी तो सीम उतनी ही मजबूत होगी। सीम के लिए टाँकों के बीच की दूरी इंच के आठवें भाग से अधिक न हो। आशा है अब आप Running Stitch द्वारा सीम बना सकोगे। Running Stitch द्वारा चुन्नट डालना सीखने के लिए हमारा अगला पाठ लीजिए।